माइंड को कूल करके इधर उधर घर परिवार में वो आ, चौकला बर्तन के फेर में नहीं रहना है, ठीक है। Hello everyone, welcome back to my blog channel, जय हिंद। कैसे आप सब? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। और दोस्तों उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से Bihar Police एग्ज़ाम का तैयारी कर रहे होंगे। और आज तीस तारीख है और आज शाम में हम लोगों का 40 किलोमीटर का नाइट मार्च होने वाला है, ठीक है। और फिर चार से पाँच दिन के बाद हम लोग का भी ट्रेनिंग ख़त्म हो जाएगा, पीओपी होगा, उसके बाद फिर सब अपने अपने ज़िला वापस चले जाएंगे। तो कल है एक अक्टूबर आपका, कल आ, Bihar Police इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे वाले VACANCY का पहला एग्ज़ाम है, यानी कि first shift and second shift में एग्ज़ाम होने वाला है कल के डेट में। तो सबसे बड़ी जानकारी ये है आप लोगों के लिए, आप लोग को बता देते हैं कि अब बेगूसराय में अभी बहुत बड़ा कार्रवाई हुआ है कि मतलब तैंतीस चौंतीस को वॉकी टॉकी जो होता है, वायरलेस जिसको बोला जाता है, उसको वॉकी टॉकी बोलते हैं हम लोग के पुलिसिया भाषा में, ठीक है। तो चौंतीस पैंतीस के समथिंग में वॉकी टॉकी पकड़ाया, छः मोबाइल पकड़ाया, उसके बाद दो लाख के समथिंग में कैश रुपया पकड़ाया, उसके बाद दो सौ से अढ़ाई सौ के बीच में अब Bihar Police का एडमिट कार्ड और मार्कशीट और मूल प्रमाण पत्र पकड़ाया है, ठीक है। तो ये कल का कार्रवाई हुआ है, अट्ठाईस तारीख के डेट में हुआ है ये कार्रवाई, और बहुत बड़ी कार्रवाई है ये दोस्त, तो आप लोग समझ सकते हैं। और फिर Bihar Police में जो सीएसबीसी का बोर्ड है वो एक रूल और निकाला है, ठीक है। अब ओएमआर को आपको ऐसे भरना है कि आपको तैंतीस परसेंट एनी how fill करना ही पड़ेगा, यानी कि सौ क्वेश्चन में आप, आपको तैंतीस क्वेश्चन चौंतीस का क्वेश्चन रंगना ही पड़ेगा। अगर आप नहीं रंगते हैं तो फिर वो आपका ओएमआर सीट जो है वो आपको सीएसबीसी जो होता है, सीएसबीसी का बोर्ड वहाँ पे स्थानांतरित यानी कि ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, ठीक है। फिर तैंतीस परसेंट अगर आप रंगे हैं तो वहाँ पे देख लेगा, वैसे तो कुछ होने वाला है नहीं तैंतीस परसेंट से, ठीक है। आप चौंतीस पैंतीस क्वेश्चन रंगेगा तो उससे कुछ नहीं होने वाला है। अब बाकी ये जो सेटिंग वेटिंग होता था, बहुत सारे कॉपी खाली छोड़ के आता था, O M R question sheet खाली छोड़ के आता था, फिर वो रंगवाता था। तो वो क्या होता है कि बोर्ड जैसे कि आप ज़्यादा मतलब सौ में सौ क्वेश्चन था कि निगेटिव मार्क है ही नहीं यार, तो फिर क्या दिक्कत है रंगने में, सीधी सी बात ये है। और फिर डर किस बात का, देखिए आपकी बार इतना व्यवस्था Bihar Police इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे वाले VACANCY में किया गया है भाई कि उम्मीद है अब की बार कि अच्छे से एग्जाम होगा, अच्छे से आप लोग का कट ऑफ अच्छा खासा ही आएगा, ठीक है, और अच्छा खासा क्वेश्चन भी रहेगा। बस रूल रेगुलेशन जितना भी बनाया गया है ना, इतना अगर फॉलो हो जाए ना, गारंटी के साथ कहते हैं दोस्त, कट ऑफ उतना ही रह जाएगा, ठीक है। कट ऑफ तो सबसे पहले बढ़ेगा नहीं, उसके बाद पढ़ने वाला लड़का निकल जाएगा, लड़का और लड़की जो भी है पढ़ने वाला वो निकल जाएगा। और जितने भी मतलब सेटिंग पे है, पता है बेगूसराय में मक्खी डिवाइस जिसको बोला जाता है, इतना छोटा होता है वो मक्खी डिवाइस, और चप्पल में ब्लूटूथ को कनेक्ट करके ऐसा हम देखें तो शौक लग गया। और एक बड़ी जानकारी ये भी है कि Bihar Police इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे वाले VACANCY का दिसंबर तक में फुल रूप से यानी कि पूर्ण तरह से इसको क्लियर कर दिया जाएगा, ठीक है। यानी कि बरसात का सीज़न चल रहा है अभी आपका, एक अक्टूबर को, सात अक्टूबर को और पंद्रह अक्टूबर को आपका एग्ज़ाम होने वाला है। ये एग्ज़ाम क्लियर होते ही बरसात का सीज़न ख़त्म होगा, दुर्गा पूजा नवंबर के मंथ में आपका आ, को क्वेश्चन मतलब पूरा रिजल्ट आ जाएगा रिटर्न वाला, उसके बाद फिर नवंबर के मंथ में ही आपका फिजिकल लिया जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। और हम लगा देंगे डिस्प्ले पे, आप लोग देख लीजिएगा स्क्रीन पे, ठीक है। बहुत सारे जो भी अभी रूल रेगुलेशन और जो भी अभी नया जानकारी आ रहा है, अपडेट आ रहा है, ठीक है, वो हम सारे स्क्रीन पे लगा देंगे, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। और फिर आपका दिसंबर फुल होते होते, ठीक है, आपका मेरिट कंफर्म कर दिया जाएगा, मेरिट निकाल दिया जाएगा। हो सकता है कि एक महीना दो महीना लेट भी चले जाए, लेकिन अभी तक का Bihar Police के तरफ से यही जानकारी अपडेट मिला है दोस्त की इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे वाली वैकेंसी का पूर्ण रूप से आपका दिसंबर में क्लियर कर दिया जाएगा। उसके बाद बिहार दरोगा का वैकेंसी आने वाला है, ठीक है। मेरे पास पेपर का कटिंग है, वो स्क्रीन पर लगा देंगे, आप लोग देख लीजिएगा। तो उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से तैयारी कर रहे हैं Bihar Police इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे वाले वैकेंसी का। और क्वेश्चन नॉर्मल रहने वाला है, टेंथ से ट्वेल्थ लेवल के बीच में रहने वाला है, जिसमें आपका वही सिलेबस रहेगा जिस आ, मतलब जो हमने पहले पिछले वीडियो में बता दिया है वही सिलेबस रहेगा, वही कट ऑफ के समथिंग में रहेगा। देखना दोस्त, हम निश्चित कहते हैं कट ऑफ वही रहेगा और सिलेबस जितना हम बता दिए हैं चालीस से पैंतालीस में आपका जी के जी एस रहेगा और उसी में करंट अफेयर्स इंक्लूड कर आ, रहेगा। उसके बाद आपका तीस नंबर के समथिंग, तीस नंबर के समथिंग में पी सी बी यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। बायोलॉजी में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन रहेगा, फिर आपका फिजिक्स में रहेगा, फिर आपका केमिस्ट्री में रहेगा। उसके बाद पंद्रह नंबर का आपका मैथ रहेगा और पंद्रह नंबर के पंद्रह नंबर का हिंदी और इंग्लिश दोनों इंक्लूड रहेगा, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से तैयारी कर रहे हैं। और दोस्त अभी बुक को कुछ भी उल्टाना नहीं है, जो भी आप पहले तैयारी की है, मतलब पीछे तैयारी की है, उसको अब रिवीजन करने की बारी है, ठीक है। Because आज तीस तारीख हो गया, ओनली फॉर आपके पास चौबीस घंटा समय है और उम्मीद है हमें कि आप अच्छे से तैयारी कर रहे हैं। उसको रिवीजन जितना ज़्यादा हो आप लोग रिवीजन कर लीजिए और मैथ में फॉर्मूला देख ही लीजिएगा, ठीक है। और आठ बजे से नौ बजे तक आपका एंट्री टाइम रहेगा, यानी कि जिसका फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम है उसको दो घंटा पहले घुसना पड़ेगा। दस बजे से आपका एग्जाम होने वाला है, दो घंटा का आपका एग्जाम होगा, एक सौ बीस मिनट का, नेगेटिव मार्क कुछ भी नहीं है, सौ नंबर का एग्जाम होगा। फुल में फुल रंगना है, ब्लैक एंड ब्लू पेन लेके जाना है और बॉल पेन लेके जाना है, ज़्यादा इंक ना फेंके वैसा पेन लेके जाना है, ठीक है। और आप एडमिट कार्ड ले लीजिएगा, आधार कार्ड ले लीजिएगा, पैन कार्ड ले लीजिएगा। जिसके पैन, जिसके पास पैन कार्ड नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, बाकी दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो ले लीजिएगा आप, ठीक है। बाकी अच्छे से Exam देना है, धैर्य रख के, तसल्ली के साथ, और हौसला कभी नहीं खोना है, ठीक है। होगा वही जो मंजूर खुदा होगा, ठीक है। हिम्मत नहीं हारना है यार दोस्त, आराम से Exam दीजिए तसल्ली के साथ। और फिर जब आपका रिटर्न निकल जाएगा उसके बाद भाई आपका है फिजिकल का तैयारी। और जिसका एक चीज़ और, जिसका कल के डेट में यानी कि एक अक्टूबर के डेट में Exam हो जाए, ठीक है, Exam होने के बाद because समय कम बचेगा तब फिजिकल के लिए, जिसको लगेगा कि हाँ भाई आ, हम इतना क्वेश्चन रंगे हैं एक माइंड में, because आपको क्वेश्चन लाने नहीं दिया जाएगा वहाँ से, ठीक है। तो आप अपने माइंड में वो चीज़ सेट कर लीजिएगा कि हाँ हम इतना क्वेश्चन मतलब एक अंदाज से रंगे हैं, ठीक है। तो वो आप आइएगा, फिर हमें भी बताइएगा थोड़ा सा, हम आपको Instagram आईडी यहाँ पे डिस्प्ले पे लगा देंगे स्क्रीन पे, आप हमको मैसेज कीजिएगा वहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन आपको नहीं लाने दिया जाएगा, आप हमको बताइएगा। फिर एक अक्टूबर को जैसे आपका Exam खत्म हुआ, अगले दिन से आप फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर देना दोस्त। देखिए एक मिनट के लिए Bihar Police में हो या ना हो, ठीक है, लेकिन और भी तो बहुत सारा अभी VACANCY आया है, जैसे अभी एसएससी का VACANCY आने वाला है नवंबर दिसंबर के समथिंग में, फिर बिहार दरोगा का आने वाला है, उसके बाद अभी आपका बिहार एसएससी का आने वाला है, आया है सॉरी। तो बहुत सारा ऐसा VACANCY है जिसमें आपका पढ़ाई भी और आपका फिजिकल भी कारगर साबित होगा, ठीक है। तो घबराना किसी भी चीज़ में नहीं है दोस्त, आप क्वेश्चन वहाँ पे देख लीजिएगा तसल्ली से, किसी भी चीज़ मतलब एक ओएमआर में डबल पॉइंट नहीं करना है दोस्त, इतना बता दें। जैसे आप देख लीजिए, सपोज that हम दो नंबर क्वेश्चन का आंसर जानते हैं, ठीक है, अगर बाय the way मेरे से गलती से और दूसरा ओएमआर का गोला रंगा गया, ठीक है, तो अब उसको काट पीट नहीं करना है, तीसरे में नहीं भरना है, ठीक है, ये चीज़ नहीं करना है, नहीं तो आपका बना बनाया काम भी बिगड़ जाएगा, ठीक है। और एनी how आपको चौंतीस परसेंट मतलब क्वेश्चन रंगना ही रंगना पड़ेगा आपके ओएमआर में, ठीक है। तो ओएमआर में ये गलती नहीं कीजिएगा आप कि मतलब डबल टिक कहीं पे भी नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद अच्छे से तसल्ली से और ध्यान से पढ़ के पहले देखिए, हम एक टिप्स और बताते हैं आपको। आपके पास 120 मिनट का समय रहेगा, ठीक है, 100 क्वेश्चन रहेगा। सबसे बड़ी बात मैं दोबारा अगेन रिपीट कर रहा हूं दोस्त, नेगेटिव मार्क नहीं है, ठीक है। और 100 क्वेश्चन को ना 25 से 30 मिनट यानी कि आधा घंटा हम समय लगाएंगे उसको पढ़ने के लिए, ठीक है। एक बार ऊपर से लेके नीचे तक यानी कि एक से लेके 100 तक क्वेश्चन को आप रीड कर लीजिएगा, पूरा पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ध्यान से पढ़ के उसके बाद जो आपको आंसर क्विक में मतलब माइंड में सेट हो कि हाँ इसका आंसर ये होगा, ऑप्शन भी पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद आप हल्का सा उसको बॉल कीजिएगा और क्वेश्चन आंसर पे जो होता है क्वेश्चन आंसर पे टिक नहीं लगाना, ओएमआर पे ब्लू पॉइंट से या ब्लैक पेन से टिक करना है उसको, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन को टच नहीं करना है कुछ भी, आपका क्वेश्चन ले लिया जाएगा वहाँ पे। आप अपने एडमिट कार्ड के पीछे में क्वेश्चन नंबर और ओएमआर का सी मतलब जो आपको सीट मिलेगा ओएमआर सीट, उसका नंबर लिख लीजिएगा, ठीक है, आप अपने एडमिट कार्ड में। तो 20 से 25 मिनट 30 मिनट आप क्वेश्चन को रीड कर लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। उसके बाद आधा घंटा जैसे ही आपका समय पार हुआ तो आपके पास समय बचेगा ओनली फॉर और नब्बे मिनट, ठीक है। नब्बे मिनट में आपको अब आपको सौ क्वेश्चन रंगना है। तो जितना आपको आता है क्विक में ध्यान से आप उसको रंग लीजिएगा। रंगने के बाद अगर 15 से 20 मिनट आपके पास समय बचता है, उसके बाद सपोज that मान लीजिए कि इतना क्वेश्चन हम रंग दिए, यानी कि समथिंग में 70 क्वेश्चन 80 क्वेश्चन हम रंग दिए, आपके पास 10 मिनट समय बचा और 20 क्वेश्चन आपके पास में, तो आप क्या करेंगे? करना कुछ नहीं है दोस्त, महादेव को गोर लग लेना है आराम से, ठीक, A B C D A B C D करके तुक्का मार देना है दोस्त। कसम से कह रहे हैं, 20 अगर 20 भी आप तुक्का मार के कर दिए ना, अगर इसने दिन खराब होगा जो एक को सही नहीं होगा ना, तो निश्चित कहते हैं आपको 5 से 6 क्वेश्चन आपका सही होगा ही होगा, ठीक है। तो आराम से तुक्का मारना है इस टाइप से और माइंड कंसंट्रेट करके Exam देना है। उस टाइम किसी भी अफवाह पे ध्यान नहीं देना है। आपके पास अभी बहुत कम समय है, ओनली फोर आपके पास ट्वेंटी फोर आवर्स चौबीस घंटा आपके पास समय बचा है। और जितना भी आपको प्रोसेस बताया ये सब होने वाला है, ये सब सेट विधि व्यवस्था किया गया है वहाँ पे, तो आप लोग इस हिसाब से Exam दीजिएगा। हम ये चीज़ लड़की लोग के लिए भी बोल रहे हैं कि आप लोग भी अच्छे से Exam देना, ठीक है, माइंड को कूल करके इधर उधर घर परिवार में वो चकला बर्तन के फेर में नहीं रहना है, ठीक है। आप लोग अच्छे से Exam दीजिए और आपका Exam क्लियर हो जाए। आप लोग भी फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर देना, ठीक है। स्कोर अभी मत पूछिए कि क्या आने वाला है, जो भी आएगा अच्छा स्कोर आएगा, ठीक है। बस इधर उधर हुलुक बुलुक नहीं करना है, और जहाँ पे भी अगर लगे ना आपको कि हाँ कहीं से काम बन रहा है तो वहाँ पे काम बना लेना है, इतना ही बोलेंगे, ठीक है। अब बाकी पूजा पाठ करके जाइएगा आप लोग, ठीक है। जो भी भाई और बहन, लड़की लोग और लड़का लोग जो भी बाहर स्टेट से आने वाले हैं या मतलब कहीं और से भी आने वाले हैं, और अगर आपको Exam सेंटर पे बैग लेके या कोई सामान लेके पहुंच रहे हैं तो ठीक है, आपको वहाँ पे मतलब रखने का व्यवस्था मिल जाएगा, ठीक है। वो आपके सेंटर के बाहर में जगह होता है, वहाँ पे आपको सामान रखवा दिया जाएगा, इसके लिए आप टेंशन ना लें। और फिर बहुत सारे भाई बोल रहे थे कि भैया हम एमपी से हैं, यूपी से हैं, रहने का व्यवस्था। देखो दोस्तों रियली बताएं ना भाई हम, और लड़की लोग भी बता रहे थे, देखिए हम चार पांच लड़की को अभी रहने का व्यवस्था हम पटना में करवाए हैं, एक फैमिली है वहाँ पे, ठीक है, उसके यहाँ पे हम रहने का व्यवस्था करवाए हैं। वो मतलब एक दो लड़की एमपी की है और बाकी तीन चार यूपी की है, तीन लड़की यूपी की है, ठीक है। तो उसको हम वहाँ पे पटना में रहने का व्यवस्था करवाएं, एक को हम भागलपुर में व्यवस्था करवाएं। भागलपुर में तो वो लोकल पड़ जाता है, ठीक है। बाकी अदर स्टेट का जो होता है वो राजधानी ही दिया है, आपका सिवान दे दिया है, मुजफ्फरपुर दे दिया है, ऐसे करके लड़का लोग का दे दिया है, बाकी राजधानी पड़ गया है। तो हम देखिए जितना पॉसिबल हुआ है ना दोस्त, हम उतना कि आपको रियली बताएं ना तो 20 से 25 लड़का और लड़की मिला के अभी तक में हम हर जगह पे जहाँ अपने रिलेटिव है, दोस्त है, यार है, जो भी है, हम वहाँ पे मतलब उनके Exam तक के ठहरने का व्यवस्था कर दिया। और जहाँ तक हो पॉसिबल कि खाना वाना भी अगर बोलेंगे तो हमारे मतलब कि रिलेटिव जो है वो बना देंगे, अगर नहीं होगा तो वो अपना बाहर खा सकते हैं, ठीक है। बाकी आप अपने संस्कार सभ्यता का परिचय दीजिएगा, अपने व्यवहार का परिचय दीजिएगा। और फिर हम महादेव से यही विनती करते हैं दोस्त कि आपका Exam निकल जाए, ठीक है। Exam जैसे ही आपका निकलेगा, हमारे पास भी बस ओनली फॉर चार से पाँच दिन है, आज हम भी चालीस किलोमीटर नाइट मार्च करने वाले हैं। उसके बाद फिर हम भी आराम से जमुई जाएंगे, फिर आ, जिसका भी रिटर्न होगा जमुई से या जहाँ भी हम आएंगे समय मिलेगा तो फिर इतना विश्वास के साथ कहते हैं दोस्त, आपके खुशी में हम ज़रूर शामिल होंगे, ठीक है। बाकी और भी आपका कोई सवाल हो तो आप क्विक में सवाल करना, Instagram आईडी डिस्क्रिप्शन में भी हम डाल देंगे, डिस्प्ले पे भी हम लिख देंगे वहाँ पे, ठीक है। आप लोग मैसेज कर देना। बाकी मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।